Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, मैं Physical Education की चैप्टर वाइज इम्पोर्टेंट MCQs का प्रैक्टिस करा रही हूँ, जिसमें से चैप्टर है Anatomy and Physiology यानी शरीर रचना एवं क्रिया विज्ञान, जिसमें से टॉपिक है कोशिका का ढांचा एवं कार्य यानी cell structure and work. And दोस्तों, यदि आप Physical Education के किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है, जो बिल्कुल फ्री में है दोस्तों। एंड हंड्रेड से ज़्यादा वीडियो प्रीवियस ईयर MCQs questions के बनाए गए हैं एंड जो बिल्कुल फ्री में है दोस्तों। तो बने रहिए मेरे चैनल पे कंटिन्यू बेहतरीन तैयारी के लिए। चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। दोस्तों, क्वेश्चन है कि जीवन की रचनात्मक और क्रियात्मक इकाई को क्या कहते हैं? तो रचनात्मक और क्रियात्मक इकाई जीवन की कहते हैं कोशिका यानी cell. दोस्तों, जैसे एक एक ईंट से दीवार बनता है और दीवारों से कमरा बनता है और कमरों से महल बनता है, उसी प्रकार कोशिकाओं से समूह से ऊतक बनता है और ऊतकों से अंग बनते हैं, अंगों से हमारे शरीर का निर्माण होता है। इस प्रकार हमारे शरीर की सबसे छोटी इकाई रचनात्मक क्रियात्मक इकाई हुआ कोशिका यानी cell. नेक्स्ट है दोस्तों, मानव शरीर में पावर हाउस यानी विद्युत गृह किसे कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है माइटोकॉन्ड्रिया को। जैसे कि दोस्तों, माइटोकॉन्ड्रिया जो है ऊर्जा पैदा करने का मुख्य केंद्र होता है। क्या पैदा करने का? ऊर्जा। तो ये क्वेश्चन भी बार-बार पूछा जाता है कि ऊर्जा पैदा करने वाले का मुख्य केंद्र क्या है? तो माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया ऊर्जा पैदा करने का मुख्य केंद्र है, जिसे कोशिकाओं का बिजली घर अथवा पावर हाउस ऑफ cell कहा जाता है, क्योंकि इन्हीं में ऑक्सीकरण क्रिया का मुख्य भाग घटित होता है। इस ऑक्सीकरण की क्रिया में एडिनोसिन डाइफॉस्फेट यानी एडीपी से एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट यानी एटीपी नामक अधिक ऊर्जा वाले यौगिक का निर्माण होता है। यही ऊर्जा कोशिका के विभिन्न क्रियाकलापों में भाग लेती है।
तो दोस्तों जो कोशिकीय श्वसन होता है वो हमारे माइटोकॉन्ड्रिया में संपन्न होता है। जैसे कि जब हम ऑक्सीजन, जब हम सांस ग्रहण करते हैं तो जो हमारी ऑक्सीजन होता है हमारी रक्त के हीमोग्लोबिन ग्रहण करके कोशिकाओं तक ले जाता है और कोशिकाओं में जाकर के माइटोकॉन्ड्रिया में जो भोजन होता है वो ऊर्जा में ग्लूकोज को एटीपी में परिवर्तित करके ऊर्जा में परिवर्तित करके हमारे शरीर के उस, उस अंगों को भेजता है जहां ऊर्जा की जरूरत होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कोशिका की खोज किसने की? तो कोशिका की खोज किया रॉबर्ट हुक ने सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक रक्त की बूंद में कितनी कोशिकाएं होती हैं? तो एक रक्त की बूंद में पांच मिलियन कोशिकाएं होती हैं। ठीक है। एंड दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर की कोशिका मुख्यतः किससे बनी होती है? तो मानव शरीर की कोशिका जल, प्रोटीन, नाभिकीय तेजाब से मिलकर बनी होती है। नेक्स्ट है दोस्तों, कोशिका के ढांचे एवं कार्य के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो कोशिका के ढांचे एवं कार्य के अध्ययन को साइटोलॉजी बोला जाता है। नेक्स्ट है, एक कोशिका में नाभिकीय यानी न्यूक्लियस से बाहर के भाग को क्या कहते हैं? तो दोस्तों नाभिकीय यानी न्यूक्लियस यानी जो केंद्रक होता है उसके बाहर के भाग को साइटोप्लाज्म यानी कि कोशिका द्रव्य कहा जाता है। नेक्स्ट है, कोशिका के अंदर जो द्रव भरा रहता है उसे क्या कहते हैं? तो कोशिका के अंदर जो द्रव भरा रहता है उसको जैव द्रव्य यानी प्रोटोप्लाज्म बोलते हैं। आपको ध्यान यहाँ पे ये रखना है दोस्तों, यदि कोशिका के अंदर पूछे या पूरी कोशिका के अंदर पूछे कि जो द्रव भरा रहता है तो उसे क्या कहते हैं, तो वो हमेशा जैव द्रव्य यानी प्रोटोप्लाज्म होगा। और वही नाभिक के बाहर यानी कि केंद्रक के बाहर, बाहर या नाभिकीय के बाहर पूछेगा तो वो साइटोप्लाज्म यानी कोशिका द्रव्य रहेगा। चीज वही है, जैव द्रव्य ही, लेकिन जब पूरी कोशिका में रहता है तो उसको जैव द्रव्य बोलते हैं और न्यूक्लियस के बाहर उसको गिनेंगे कहेंगे तो उसको साइटोप्लाज्म यानी कोशिका द्रव्य कहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका की झिल्ली किससे बनी होती है? तो दोस्तों कोशिका झिल्ली जो है प्लाज्मा मेम्ब्रेन यानी सेल मेम्ब्रेन से बनी होती है। नेक्स्ट है दोस्तों, क्रोमोसोम्स किसके अणुओं से बना होता है? क्रोमोसोम्स यानी गुणसूत्र जो होता है वो डीएनए अणुओं से बना होता है, जिसे डी ऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड बोला जाता है, इसका फुल फॉर्म है।
नेक्स्ट है दोस्तों, मानव में क्रोमोसोम्स की संख्या कितनी होती है? तो दोस्तों मानव में क्रोमोसोम्स की संख्या तेईस जोड़ी होती है। कितनी जोड़ी? तेईस जोड़ी, जिसमें से दोस्तों बाईस जोड़ी जो होती है वो महिलाओं और पुरुषों में समान होते हैं, जिसे कायिक कोशिका यानी कि ऑटोसोम्स बोलते हैं। और जो तेईसवां जोड़ी होता है वह लिंग निर्धारण में मदद करता है, जिसे लिंग गुणसूत्र यानी ऑलोसोम्स कहते हैं। यह पुरुष में एक्स वाई और महिला में एक्स एक्स होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि जीन्स का संवहन कब होता है? तो जीन्स का संवहन जो है गर्भाधान में होता है। नेक्स्ट है जीन्स कैसे कार्य करते हैं? ये जीन्स जो है वह जोड़ों में कार्य करते हैं। नेक्स्ट है स्त्री की जनन कोशिका को किस नाम से जाना जाता है? तो अंडाणु यानी ओवम के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है पुरुष की जनन कोशिका को क्या कहते हैं? तो शुक्राणु यानी स्पर्म बोला जाता है। नेक्स्ट है पुरुष एवं स्त्री के संयुक्त कोशिका को क्या कहते हैं? तो गेमेटस। नेक्स्ट है मानव शरीर में क्रोमोसोम्स की संरचना में कौन सा पदार्थ मुख्य भूमिका निभाता है? तो इसमें डीएनए तथा प्रोटीन क्रोमोसोम्स यानी गुणसूत्र की संरचना में मुख्य भूमिका अदा करता है। नेक्स्ट है पुरुष शुक्राणु में किस प्रकार के गुणसूत्र होते हैं? तो एक्स वाई होता है। एंड नेक्स्ट है स्त्री में लिंग संबंधी गुणसूत्र कौन से होते हैं? तो एक्स एक्स होता है। नेक्स्ट है दोस्तों केंद्र बिंदु यानी न्यूक्लियस का क्या कार्य है? तो केंद्र बिंदु यानी न्यूक्लियस यानी केंद्रक, जो कोशिका में केंद्रक होता है उसका कार्य होता है कोशिका की क्रिया को नियंत्रित करना। ठीक है, कोशिका की जो समस्त क्रियाएं हैं उसको नियंत्रित करने का कार्य करता है केंद्रक यानी कि न्यूक्लियस। जैसे न्यूक्लियस में ही क्रोमोसोम्स होता है जो डीएनए और प्रोटीन से मिलकर बना होता है, जो जिससे जीन का निर्माण होता है, जो हमारी अनुवांशिकता को वाहक होता है। नेक्स्ट है दोस्तों केंद्र बिंदु या न्यूक्लियस की खोज किसने की थी? तो केंद्रक की या न्यूक्लियस की खोज किया था रॉबर्ट ब्राउन ने 1831 ईस्वी में। नेक्स्ट है दोस्तों सबसे बड़ी कोशिका कौन सी होती है? तो सबसे बड़ी कोशिका होती है शुतुरमुर्ग का अंडा। ठीक है, सबसे बड़ी कोशिका कौन होती है? शुतुरमुर्ग का अंडा। उसके बाद दोस्तों और सारे क्वेश्चंस हैं आपके कोशिका से रिलेटेड कि सबसे बड़ी कोशिका, सबसे छोटी कोशिका एंड सबसे बड़ी कोशिका कौन है। तो दोस्तों सबसे बड़ी कोशिका आपका शुतुरमुर्ग का एंड दोस्तों सबसे छोटी कोशिका जो है मानव में, ऐसे तो दोस्तों दुनिया में सबसे छोटी कोशिका माइक्रोप्लाज्मा है, बट मानव में सबसे छोटी कोशिका पुरुषों का शुक्राणु यानी स्पर्म है और मानव में सबसे बड़ी कोशिका महिलाओं का अंडाणु यानी ओवम है और मानव में सबसे लंबी कोशिका है न्यूरॉन यानी हमारी ब्रेन की कोशिका। एंड दोस्तों विभाजन रहित कोशिका कौन होती है? यह भी आपकी न्यूरॉन होती है, ठीक है, जिसमें विभाजन नहीं होता है। एंड सबसे तेज विभाजन किसमें होता है दोस्तों? लीवर यानी यकृत की कोशिकाओं में सबसे तेज विभाजन होता है, जो अपनी क्षतिग्रस्त कोशिकाओं को सबसे तेज ठीक कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि जेनेटिक्स का पितामह यानी फादर ऑफ जेनेटिक्स किसे कहा जाता है? जेनेटिक्स यानी कि अनुवांशिकता का पितामह कहते हैं ग्रेगर जॉन मेंडल को। नेक्स्ट है राइबोसोम का क्या कार्य है? तो दोस्तों राइबोसोम जो होता है वह प्रोटीन का संश्लेषण करता है। राइबोसोम जो होता है प्रोटीन का संश्लेषण करता है, यहाँ पे ये सही होगा। दोस्तों राइबोसोम जो है इसको आणविक मशीन भी बोला जाता है, जो क्या करता है, प्रोटीन बनाती है, इसलिए इसको प्रोटीन की फैक्ट्री भी कहा जाता है। आणविक मशीन और प्रोटीन की फैक्ट्री दो चीज राइबोसोम्स को बोला जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आत्महत्या की थैली किसे कहते हैं? तो आत्महत्या की थैली यानी सुसाइडल बैग किसे कहते हैं? तो आत्महत्या की थैली यानी सुसाइडल बैग कहते हैं लाइसोसोम को। जैसे कि दोस्तों लाइसोसोम जो होता है वो कोशिका के अंदर सफाई करने का काम करता है। इसमें बहुत सारे जल अपघटक एंजाइम्स होते हैं। इसकी खोज किया था क्रिस्टियन डीवे ने। और यह दोस्तों इसमें बहुत सारे पाचक एंजाइम्स होते हैं जो प्रोटीन तथा लिपिड्स को तोड़ने, तोड़ के पचाता है और प्रोटीन, वसा तथा केंद्रक अम्ल को अलग-अलग तोड़ देता है। जब कोई रासायनिक, जब कोई सूक्ष्म जीव कोशिका में प्रवेश करता है तो इन्हीं पाचक एंजाइम्स के कारण नष्ट हो जाता है। तो इसीलिए इसको, अ, लाइसोसोम को पाच, कोशिका का पाचन बैग भी कहते हैं, यानी डाइजेस्टिव सिस्टम बैग भी कहा जाता है लाइसोसोम को। एंड दोस्तों जो लाइसोसोम होता है वो बैक्टीरिया के मारता है, मृत कोशिका को नष्ट करता है और कोशिकांग, अगर कोई कोशिका का भाग या कोई कोशिका पूरी तरह से अगर अनुपयोगी हो गई है, खराब हो गया है, तो लाइसोसोम क्या करता है, खुद फट जाता है और पाचक रस यानी जल अपघटक एंजाइम इसको मुक्त कर देता है, जिससे पूरी कोशिका ही नष्ट हो जाती है। इसलिए इसको आत्महत्या की थैली यानी सुसाइडल बैग कहा जाता है या एटम बम भी बोला जाता है। तो कोशिका का एटम बम भी बोला जाता है। तो लाइसोसोम को तीन चीज बोला जाता है, कोशिका का पाचन बैग यानी कि डाइजेस्टिव बैग, एंड कोशिका का आत्महत्या की थैली यानी सुसाइडल बैग एंड कोशिका का एटम बम भी बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आंखों में कौन सेल का क्या कार्य होता है? दोस्तों आंखों में कौन सेल और रोड सेल दो होता है, तो यहाँ पे कौन सेल का पूछा है, तो आंखों में कौन सेल का क्या कार्य होता है? तो कौन सेल जो होता है यह हमारे रंगों को का वर्गीकरण करता है, यानी वस्तुओं के रंगों को पहचानने का काम करता है हमारा कोन सेल। एंड नेक्स्ट है रोड सेल का क्या कार्य होता है? दोस्तों रोड सेल का काम होता है यह रोशनी के बारे में बताता है। ठीक है, आपको ये ध्यान रखना है कि कौन सेल रंग पहचान करने में और रोड सेल रोशनी के बारे में बताता है। नेक्स्ट है कोशिका के दो भागों में बांटने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो माइटोसिस। नेक्स्ट क्वेश्चन है मांसपेशी में साइटोप्लाज्म को किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों जैसे कि हमारे कोशिका में जो द्रव भरा रहता है उसको साइटोप्लाज्म यानी कोशिका द्रव कहते हैं, उसी प्रकार मांसपेशी में के तंतु में जो द्रव भरा रहता है उसको सार्कोप्लाज्म बोलते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है प्रोटोप्लाज्म यानी कि जीव रस में किसका मिश्रण रहता है? तो इसमें पानी प्रोटीन तीन अनुपात एक की मात्रा में होता है। नेक्स्ट है कायिक यानी माइटोसिस कोशिका कितनी प्रकार की होती है? तो कायिक यानी माइटोसिस कोशिका जो होता है वह पांच प्रकार की होती है। कितनी प्रकार की? पांच प्रकार की होती है। कौन कौन से? प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टेलोफेज और इंटरफेज, ये पांच प्रकार की होती है। नेक्स्ट है दोस्तों शारीरिक क्रिया विज्ञान किसे कहते हैं? तो दोस्तों शारीरिक क्रिया विज्ञान कहते हैं Physiology को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शारीरिक रचना विज्ञान किसे कहते हैं? शारीरिक रचना विज्ञान को कहते हैं Anatomy, यानी हमारे जो शरीर की संरचना है, रचना है, आकार आकृति है, इसका अध्ययन किया जाता है Anatomy में। एंड हमारे जो तंत्र हैं, पाचन तंत्र, डाइजेस्टिव सिस्टम यानी circulatory system and respiratory system and उत्सर्जन तंत्र, ये सब कैसे कार्य करते हैं हमारे बॉडी में, इस क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है Physiology में। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हीमोग्लोबिन किस कोशिका में पाया जाता है? तो जो हमारा हीमोग्लोबिन होता है वह लाल रक्त कणिकाओं में यानी आरबीसी में पाया जाता है। और इसका कार्य क्या होता है दोस्तों? यह ऑक्सीजन के परिवहन करने का काम करता है और समस्त कोशिकाओं तक ऑक्सीजन को पहुंचाता है, जिससे हमारे शरीर में ऊर्जा उत्पन्न होती है।
एंड दोस्तों जैसे कि जो हीमोग्लोबिन है हमारे 100 एमएल रक्त में 15 ग्राम हीमोग्लोबिन पाया जाता है और 1 ग्राम हीमोग्लोबिन जो होता है वह 1.34 ग्राम जो है ऑक्सीजन को बांधे रखता है। इस प्रकार 15 ग्राम हीमोग्लोबिन जो है 20 ग्राम ऑक्सीजन को बांधे रखता है। नेक्स्ट है दोस्तों, रक्त कोशिकाएं यानी कि ब्लड सेल्स कितनी प्रकार की होती है? तो यह तीन प्रकार की होती है, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स। आरबीसी यानी रेड ब्लड सेल्स जिसको एरिथ्रोसाइट भी बोला जाता है। डब्ल्यूबीसी यानी व्हाइट ब्लड सेल्स यानी श्वेत रक्त कणिकाएं जिसको ल्यूकोसाइट भी बोला जाता है। एंड प्लेटलेट्स जिसको प्रोथ्रोम्बिन भी बोला, थ्रोम्बोसाइट भी बोला जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों, लाल रक्त कोशिकाओं में हीमोग्लोबिन से क्या तात्पर्य है? तो दोस्तों हीमोग्लोबिन हीम धन ग्लोबिन दो से मिलकर बना होता है। यहाँ हीमोग्लोबिन से तात्पर्य है हीम से आयरन और ग्लोबिन से प्रोटीन, यानी कि यहाँ पे तात्पर्य है प्रोटीन और आयरन से। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, बी एंड सी दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लाल रक्त कोशिकाओं यानी आरबीसी को दूसरे किस नाम से जाना जाता है? तो इसको एरिथ्रोसाइट्स नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है प्लेटलेट्स को दूसरे किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों प्लेटलेट्स को थ्रोम्बोसाइट के नाम से जाना जाता है। वहीं पे आपका डब्ल्यूबीसी का पूछेगा कि किस नाम से जाना जाता है, इसका वैज्ञानिक नाम क्या है, तो ल्यूकोसाइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है आरबीसी का जीवन काल कितने दिन का होता है? तो रेड ब्लड सेल्स यानी आरबीसी का जीवन काल 120 दिन का होता है। ठीक है, वहीं पे आपको पूछेगा डब्ल्यूबीसी का तो 3 से 5 दिन और प्लेटलेट्स का तो 10 से 12 दिन। नेक्स्ट है दोस्तों, मानव शरीर में लाल रक्त कणिकाएं यानी कोशिकाएं आरबीसी कहाँ बनती हैं? तो ये हमारे खोखली लंबी अस्थियों के बीच में अस्थि मज्जा होता है। उन्हीं अस्थि मज्जा में रेड बोन मैरो में यानी कि रेड अस्थि मज्जा में आरबीसी का निर्माण होता है और उसी अस्थि मज्जा के वाईबीएम यानी कि येलो बोन मैरो में डब्ल्यूबीसी का निर्माण होता है। तो आरबीसी का निर्माण कहाँ होता है? अस्थियों के अस्थि मज्जा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक क्यूबी एमएल रक्त में कितनी लाल रक्त कोशिकाएं यानी आरबीसी पाई जाती हैं? तो ये कितना पाया जाता है? 50 लाख। 50 लाख का मतलब 5 मिलियन। ठीक है, नेक्स्ट है दोस्तों, ला श्वेत रक्त कोशिकाओं का जीवन काल कितने दिन का होता है? तो श्वेत रक्त कोशिकाओं का जीवन काल 3 से 5 दिन का होता है। कितने दिन का? 3 से 5 दिन का होता है। एंड वही प्लेटलेट्स का 10 से 12 दिन, आरबीसी का 120 दिन।
नेक्स्ट है, कौन सी रक्त कोशिकाएं जीवन को संक्रामण तथा अन्य हानिकारक तत्वों से लड़ने में सहायता प्रदान करती है? तो श्वेत रक्त कणिकाएं। ये हमारे शरीर में संक्रमण के प्रति और हानिकारक तत्वों से लड़ने में सहायता करती है। कौन करता है? डब्ल्यूबीसी यानी कि श्वेत रक्त कणिकाएं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में और सारे क्वेश्चंस होंगे। I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आया होगा। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। जो भी डाउट्स होंगे आप कमेंट में ज़रूर पूछा कीजिए, मैं उस डाउट्स को क्लियर करने की पूरी कोशिश करूंगी। तो दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।